बस एक कटोरी सुबह सुबह से बना के खा लो, पेट तो भरेगा ही, ना थकान महसूस होगी ना कमजोरी, पूरे दिन तरोताज़ा महसूस करोगे। आप इसे सुबह में ब्रेकफास्ट के लिए भी बना सकते हैं और शाम को इसे डिज़र्ट की तरह भी बना सकते हैं। आप इसे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बुजुर्गों के लिए, किसी के लिए बना सकते हैं। सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और टेस्टी इतना कि कटोरियाँ चाट के खा जाएं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को Like, Share और आपके अपने यूट्यूब चैनल maakirasoiAnju को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप इस नाश्ते को सुबह में बनाएंगे तो ये 10 से 12 बादाम रात को ही भिगो के रख दें। बादाम को भिगो के रखने से इसकी तासीर ठंडी हो जाती है और ये गर्मियों में बहुत फ़ायदेमंद होते हैं खाने में। यहाँ पर एक चम्मच सौंफ लिए, इसे भी पानी में भिगो के रख दिया है। सौंफ के भी बहुत फ़ायदे होते हैं। सौंफ डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है और हमारे शरीर को बहुत ठंडक भी प्रदान करती है। यहाँ पर एक चम्मच हमने खसखस को भी भिगोया है। कई मायनों में खसखस बादाम से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसका इस्तेमाल भी गर्मियों में ज़रूर करें। और इन्हें अगर आप रात को भिगोना भूल जाएं तो इन्हें सुबह आधे घंटे के लिए गुनगुने पानी में डाल दीजिए। ऐसा करने से बादाम का छिलका भी आराम से निकल जाएगा, क्योंकि इसे डाइजेस्ट करने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए इसका छिलका निकालना ज़रूरी है। इसी तरह हम सारे बादामों का छिलका निकाल देंगे। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें ये छिले हुए बादाम डाल देंगे। खसखस में भी छान के सारा पानी निकाल लेंगे और खसखस को जार में डाल लेंगे। इसी के साथ सौंफ का भी पानी निकाल देंगे, उसे भी इसी मिक्सिंग जार में डाल लेंगे। इन्हें जार में डालने के बाद इसमें दूध डाल लेंगे। हमें इसे दूध के साथ ही पीस के तैयार करना है। जार का ढक्कन लगा के इसे बारीक पीस लेंगे। देखिए, हमें इसे बिल्कुल इस तरह बारीक पीसना है। तो चलिए आगे जान लेते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है। चलिए नाश्ते की कुकिंग करना शुरू करते हैं। कढ़ाई में हम एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे एक कटोरी मखाना। इन्हें हमें हल्का सेकना है। आप चाहें तो इन्हें बगैर घी के भी सेक सकते हैं, लेकिन घी में इन्हें सेकने से इनका टेस्ट भी बढ़ जाता है और घी हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर जब इनका हल्का कलर चेंज होने लगे या इन्हें तोड़ के देख लीजिए, ये आराम से टूट जाएं, तो इन्हें कढ़ाई से अलग निकाल लेंगे। इन्हें कढ़ाई से अलग निकालने के बाद उसी गरम कढ़ाई में एक चम्मच घी और डालेंगे। अब कढ़ाई में जो चीज़ जाएगी वो है पेट भरने वाली। इसे कहते हैं gehu ka Daliya. ये गेहूं के छोटे-छोटे दाने होते हैं, इंग्लिश में इन्हें ब्रोकन व्हीट भी बोलते हैं। गेहूं को दल के इन्हें तैयार किया जाता है। मार्केट में ये आसानी से मिल जाते हैं। तो मैंने यहाँ एक तिहाई कटोरी दलिया लिया है। इसे हम गर्म घी में भून लेंगे। हमें इसे धोने की ज़रूरत नहीं है, हम इसे ऐसे ही साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। आप देख पा रहे होंगे गरम कढ़ाई में हम जैसे जैसे इसे भून रहे हैं इसका कलर एकदम वाइट वाइट होता जा रहा है। ये एकदम खिले खिले दिख रहे हैं।
सुबह के नाश्ते के लिए एकदम हेल्दी रेसिपी है। अगर आप अपना टाइम बचाना चाहते हैं तो इस तरह से घी में भून के भी डब्बे में भर के रख सकते हैं। जब भी बनानी हो फटाफट बना सकते हैं। दलिया हमारा अच्छे से भुन गया। अब इसमें डालेंगे एक तिहाई कटोरी दलिया के लिए हम डालेंगे यहाँ पर चार कटोरी दूध। दूध आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको दलिया कैसा चाहिए, अगर खीर की तरह गाढ़ा चाहिए तो आप इतना ही दूध डालें। हमने यहाँ पर दूध की मलाई निकाल के लो फैट दूध का इस्तेमाल किया है। हमने इस दलिए को बनाने के लिए घी का भी इस्तेमाल किया है, तो हमें इसमें ज़्यादा कैलोरीज नहीं बढ़ानी। गैस को मीडियम फ्लेम पे करके इसमें हमें अच्छे से उबाल आने देना है। शुरू के पाँच मिनट गैस को हाई रखेंगे, उसके बाद इसे मीडियम फ्लेम पे कर लेंगे। दलिया जब पकते हुए गाढ़ा होने लगेगा तब इसमें हमने जो बादाम का और खसखस का पेस्ट बनाया है उसे डाल देंगे। इसे डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारे दलिए में और दलिया भी एकदम रबड़ीदार बनके तैयार होगा। अब इसे डाल के तुरंत चलाते रहिए ताकि कढ़ाई में ये नीचे लगे ना। इसे मीठा करने के लिए हम यहाँ पर चीनी डाल रहे हैं। अगर आप चीनी अवॉइड करते हो तो गुड़ या धागे वाली मिश्री डाल सकते हैं। और आपको अगर कोई परेशानी नहीं है तो आठ से नौ चम्मच चीनी डाल दीजिए या अपने स्वाद अनुसार। चीनी को डालने के बाद इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। आप इसे हाथ से दबा के देख लीजिए ये नरम है या नहीं, या इसे खा के भी देख सकते हैं। ये इस तरह जब मैश होने लगे ये बनकर तैयार है और अच्छा गाढ़ा रबड़ीदार भी हो गया है। यहाँ पर हम घी में भुने हुए मखाने डाल देंगे। आप अगर चाहें तो यहाँ पे अपने पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स को काट के बारीक डाल सकते हैं। इन्हें पाँच छः सेकंड के लिए इस तरह मिक्स करेंगे। इन्हें हमें ज़्यादा नहीं उबाल लगाना और गैस को यहाँ पर बंद कर देंगे। ये बहुत ही जल्दी सॉफ्ट होके तैयार हो जाते हैं। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। तैयार है हमारा हेल्दी नाश्ता। आप इसे ब्रेकफास्ट में या घर में मीठा बनाना हो तो भी बना सकते हैं। आप इसे गर्मियों के मौसम में फ्रिज में रख के ठंडा करके भी खा सकते हैं। बहुत ही मज़े का लगता है ये और साथ में बहुत हेल्दी भी है ये। बड़े हों बच्चे हों सबके लिए बहुत ही लाभदायक होता है ये। तो एक बार दलिया और मखाने की खीर ज़रूर बना के देखें। ये रेसिपी सभी को बहुत पसंद आएगी और आप इसे टिफ़िन के लिए भी रख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को Like, Share और आपके अपने यूट्यूब चैनल maakirasoianju को ज़रूर सब्सक्राइब करें।